Hello everyone, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का MK Classes में तो guys हम लेके आचुके हैं Lecture No.5 on Accountancy MCQs जिसमें हम आज cover करेंगे कुछ important MCQs accounting equation के उपर दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो रहेगी वो part 1 रहेगी जिसमें हम थोड़े basic level के questions discuss करेंगे लेकिन जो कल हमारी lecture आएगा इसके उपर वो part 2 रहेगा जिसमें हम थोड़े moderate level के questions जो है accounting equation के उपर discuss करेंगे दोस्तों तो चलिए बिना किसी देरी के move करते हैं आज की वीडियो के उपर तो सबसे पहला question आप सब अपनी screens के उपर देख पा रहे होंगे तो हम आज सिर्फ mcqs discuss नहीं करेंगे उन्हें अच्छे से explain भी करेंगे आपके सामने ठीक है तो सबसे पहला question तो यही बनता है दोस्तों की accounting equation basically है क्या उसकी derivation क्या है the accounting equation is asset is equal to liabilities plus dash तो यह filling the blanks आपको options से देखके put कर दिए या पर capital आएगा current asset आएगा आज के बाद आपको accounting equation याद करने के जुरूरत ना पड़े ठीक है तो सबसे पहले यह derive किस तरह से होती है यह accounting equation बनी कैसे दोस्तों माल लीजिए यह आपके पास एक business entity है ठीक है यह एक business entity है इसे ही अपना business run करने के लिए 10 lakh जो है चाहिए 10 lakh रुपया business को चाहिए चलने के लिए जो owner होता है business का ठीक है वो 5 lakh रुपया ही provide कर पाता है business को अगर ठीक है माल लीजिए 5 lakh ही जो है business को provide कर पाया जो business का owner था ठीक है तो वो इसकी क्या बन गई capital यानि कि business को capital के तोर पे कितना मिला पांच लाग रुपया मिला जो की owner ने इसको दिया लेकिन अब जो remaining 5 lakh चाहिए तो वो business कहां से लेगा आउटसाइडर से लेगा यानि कि माली जी या बैंक से ले लिया या फिर creditor से ले लिया ठीक है तो यह जो bank से पैसे लिया या creditor से पैसे लिया यह जो है external liability होगी किसके उपर business के उपर ठीक है तो 5 lakh तो उसने owner से ले लिया as a capital लेकिन जो remaining 5 lakh था वो उसने outsider से ले लिया जैसे bank गया फिर creditor से ले लिया तो यह इसने अपना 10 lakh इस तरह से complete कर दिया तो अब अगर आपको कोई पूशेगी जो business के पास total assets है वो कितने है तो आप simply बोलोगे जितनी capital जो है bank business ने owner से ली है वो आ गई प्लस जितनी liabilities उसके उपर है क्योंकि उसने bank की या फिर creditor से remaining 5 lakh लेक लिये थे clear है तो यानि कि assets is equal to capital प्लस जो liabilities यानि कि जो भार से outsider से पैसे लिये है तो लाइबिल्टी आगी यही तो asset होता है इस तरह से जो है यह derivation की गई है accounting equation की तो दोस्तों यहाँ पर आप clearly यहाँ पर mark कर पाऊगी आपका right answer जो की होगा option A that is capital ठीक है तो assets basically क्या होते है business के कि business के उपर कितनी liabilities है प्लस कितनी capital है वही जो है assets होते है किसी भी business के clear है guys यहाँ पर capital आपका right answer होगा चलिए move करते है next question के उपर if the assets of a business are rupees 1 lakh and the capital is rupees 20,000 the value of liability will be तो guys assets is equal to liabilities plus capital आप सब जानते हैं यहाँ पर हमें किस की value provided है assets की value provided है 1 lakh ठीक है 1 lakh assets की value है और capital हमें provided है और liabilities हमें निकाल ली है यहाँ पर question mark डाल देते है और capital की जगा आगया 20,000 तो question mark की value यहाँ से आप clearly निकाल पाओगी जब 20,000 उससेट जाएगा है तो 80,000 जो है वो आपकी liability बच जाएगी clear है guys यहाँ पर कोई किसी कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए simple आपको values फूट करनी है accounting equation के उपर और बहां से आपकी liability की value है वो निकल जाएगी हजार दिया है बखकी बिजनस के पास 80,000 के सेट कहां से आए ठीक है न वो external liability होगी चलिए दोस्तों यहाँ पर 80,000 जो है right answer हो जाएगा move करते है next question के उपर accounting equation is the base of accounting equation किसका base है single entry system का dual aspect concept का double entry system का यह फिर cost measurement costing measurement system का guys यह काफी easy question equation आप सब जानते है जो accounting equation है double entry system का base होता है इसलिए तो हम सबसे पहले accounting equation के mcqs कर रहे हैं ठीक है general बाद में करेंगे allowed के mcqs बाद में करेंगे accounting equation के यह क्यों करेंगे क्योंकि इसे base माना जाता है double entry system का guys ठीक है तो याद रखना है accounting equation is the base of double entry system what do you mean by double entry system the the entry system which has two aspects of transactions one is debit and one is credit ठीक है यानि कि जिस transaction के दो aspects होते है two aspects जिस transaction से होते हैं उसे हम बोलते हैं dual entry system तो accounting equation जो है वो dual and जो double entry system है उसका एक base बाना जाता है प्लेर गाइस चलिए next question पर move करते हैं यहां पर आपका right जो answer आजाएगा वो आजाएगा double entry system who is the father of double entry system double entry system का father किने बोला जाता है वो आपको बताना है पहले भी हमने यह question अपने mcqs में cover किया हुआ है काफी important question है इसलिए हम इसे दोबारा repeat कर रहे हैं दोस्तों तो मैंसमों लोगों को पता होगा लुका पैसियोली जो है उनको माना जाता है double entry system का father ठीक है लुका पैसियोली is treated as the father of double entry system याद रखीगा दोस्तों चलिए move करते हैं next question के उपर spelling आप यहां पर देख लीजीगा यहां पर तोड़े गलत spelling mistake typing mistake होगी है spelling यह जो है right spelling होंगे ठीक है लुका पैसियोली ठीक है दोस्तों चलिए next question करते हैं अब बात आती है net income जो है वो क्या होती है दोस्तों net income ठीक है net income की बात अगर आप करो तो वो क्या होगी income minus dash income मेंसे अगर आप क्या गटाओ तो आपको net income जो है वो पता चल जाती है profit अगर आप गटाओगे income मेंसे तो या फिर loss या expense या फिर revenue नियूँ बताइए दोस्तों तो चलिए इसको हम समझते है देखिए net income क्या होती है दोस्तों वो income जो आपके सभी खर्चे निकालने के बाद आपके पास बचती है ठीक है जो भी जितने भी आपने खर्चे करने हैं वो सब खर्चे अगर हम निकाल दे यानिक एक्षिश हम इंकम बचती है उसे हम बोलते हैं net income clear रहाई तो यहां पर आपका right answer क्या हो जाएगा expenses ठीक है अगर आप अपनी income जो आपकी income है उसमें से सभी expenses को निकाल दो तो उसके बाद आपको जो income मिलती है वो मिलती है net income clear है guys इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए मालीजी अगर आपके आपकी जो salary है वो 10,000 है ठीक है 10,000 आपकी salary आपके खर्चे 2,000 है मेने के तो आपके पास 8,000 जो बचता है net income इसे हम net income कहते है ठीक है तो 10,000 जहां पर आपकी income थी 2,000 आपकी expense आगे और last में जो आपका 8,000 बचाबू आगया आपका net income चलिए दोस्तों next question पर move करते है यह आप खुद करने की try करों के दोस्तों video pass करिए इसे खुद try करिए आपकी कहा यह accounting equation के उपर question है इसे खुद try करने की खुद निकालने की try करिए दोस्तों तो मैं इसका solution करता हूँ आप video pass करके निकालिए इसे on January 1st 2009 and equities balance showed total assets of Rs.850 850 के total assets show किये and total liabilities of Rs.200 तो डाइसो की liabilities आगी plus C यह मैंने क्यों ऐसे fill किया assets आप सुब जानते हैं इस side होते हैं यहापे liabilities होती है और यहां पर capital होता है तो यहां से हमें पता चल जाएगा कि capital कितनी होगी ठीक है 850 में से जो है 250 से जाएगा तो 250 is equal to capital तो 850 में से 250 माइनस किया तो पीशे बजा आपके पास capital कितनी 600 की ठीक है दोस्तों तो 600 जो है वो capital होगी यानि कि वो वो पैसे होंगे जो ओनर ने जो है बिजनस में इंवेस्ट किये होंगे तो यहां पर आपका 600 जो है राइट आंसर हो जाएगा तो डाइस रुपे क्या है सब्जेक्टिव होते हैं सब्जेक्टिव रही होते हैं तो ठीक है यह याद रखना है आपने अकॉंटिंग प्रिंसिपल्स होते हैं वो प्रैक्टिकल के उपर बेस्ट होते हैं सब्जेक्टिव होते हैं सब्जेक्टिव रही होते हैं तो ठीक है यह याद रखना है आपन बोल सकते हो practical जो है आप इसे बोल सकते हो practical ability के उपर जो है इसके सभी principles based होते हैं question इस तरह की exam में अक्सर पूछ लिए जाते हैं दोस्तों तो याद रखना है आपने क्योंकि आप सब जानते हैं यह practical topic ही practical है ठीक है अगर आप इसकी calculation देखोगे तो 70% जो है यह calculation के उपर based है ठीक है practicals के उपर based है theory इसमें near about 30% ही आपको देखने को मिलती है ठीक है तो practical aspect पे आपने ज़्यादा focus रखना है अपना दोस्तों चलिए next question पे move करते हैं according to the money measurement concept the following would be recorded in the books of account of the business money measurement concept आप सब ने starting में ही पड़ा होगा जब अपने account इन से start करी होगी तो money measurement concept यह कहता था कि हम उन transactions को रिकार्ड करेंगे जो की money की terms में represent हो पाए ठीक है उनी transaction को हम रिकार्ड करेंगे जो money की terms में represent हो पाए तो देखिए इन मेंसे कौन सी जो ऐसी transaction है जिसे आप money की terms में जो है लिख सकते हो health of the director of the company health को आप money की टर्म्स में लिख सकते हो नहीं लिख सकते हो quality of the company's good company की जो goods है उनकी quality को आप लिख सकते हो mathematically money की टर्म्स में नहीं लिख सकते हो value of plant machinery जो आपकी machinery use हुई है उसको आप money की टर्म्स में उसकी जो value है उसे आप money की terms में लेख सकते हो बिलकुल लेख सकते हो तो यहां पर आपका right answer आएगा वो होगा option number third that is value of plant machinery की जो transaction होगी उसे हम record कर सकते हैं अपने books of accounts में ठीक है दोस्तों चलिए next question पर move करते हैं according to this concept ठीक है इस concept के according it is assumed that business will exit for indefinite time exit नहीं आएगा दो दो exist आएगा यहां पर ठीक है exist for indefinite time period की जो आपका हम कौन से concept के through जो है according जो है हम यह assume करते हैं कि जो हमारा business है वो longer period of time के तक जो है चलेगा ठीक है वो कौन सा concept है जिसके through हम यह assume करते हैं है ठीक है बताइए दोस्तों options आपको प्रवाइड़ेड़ है रेलाइएशन कंसेप्ट गॉइंग कंसर्ण कंसेप्ट बिजनस इंटेंटी कंसेप्ट यहां फिर नंद अफ द अफ़ तो गाइस यहां पर ध्यान रखना है आपने कि वो concept जिसके through हम करते हैं कि जो हमारा business है वो longer period of time के लिए जो exist करेगा उसे हम को बोलते हैं going concern concept ठीक है going concern concept जो है इसका right answer होगा गाइस चलिए next question पर move करते हैं पताइए दोस्तों यहां पर यह भी जो है आपका accounting equation के वोपर based question है assets minus liabilities is equal to question mark assets किसके बराबर होते हैं दोस्तों बताइए खुदी question जो है video pass करके खुद attempt करने की try करिए तो आप सब जानते है assets जो है वो liabilities plus capital के बराबर होते हैं यहां पर क्या किया हुआ है assets यहीं पर रहने दिये हुए है और liabilities को equal to के इससाइड ला दिया है तो यह किसके बराबर आएगा यहां पर question mark की जगा क्या आएगा यहां पर आप देख रहे हो capital आएगा तो option no.3 यहां पर आपका right answer हो जाएगा ठीक है दोस्तों चलिए next question पर move करते है आज थोड़े basic level के question दोस्तों कल आपको थोड़े से हम tricky question जो है वो provide करेंगे 11th question पर move करते है if assets are 8,000 and capital is 6,000 liabilities will be खुद करिए ठीक है comments में बताइए इस question को खुद करिए और comments में बताइए काफी easy question है इसमें explain करने से आपका आपका जो है आप यहां पर right answer जो है देख चुके होंगे चलिए करी देते हैं इसको assets is equal to liabilities plus capital तो assets आपको 8,000 दिये हुए है और capital जो है आपको 6,000 दिये हुए है तो liabilities कितने हो जाएगी 8,000-6,000 यानिकि जो liabilities है वो आपके आजाएगी 2,000 ठीक है कोई दिक्कत आपको इस accounting equation जो है वो क्या represent करती है sources are allocated at cost price, owners gives money for the business, resources in the business are equal to the sources of the business, resources in the business are not equal to the sources of the business, guys ये था थोड़ा सा अच्छा question जिसे आप बोल सकते हो examination point of view से भी काफी important हो सकता है ये बताइए दोस्तों accounting equation जो होती है वो basically represent क्या करती है ठीक है वो बताइए अच्छे से पढ़िए time is easy अपना अच्छे से पताइए समझ सो समझ के तो guys यहां पर आपका right answer होगा वो होगा option number third that is resources of the business are equal to sources of the business कैसे accounting equation आप सबको याद होगी assets is equal to liabilities plus capital ये ही तो accounting equation दी ना तो इसमें जो assets है दोस्तों वो आगे आपके resources of the business ठीक है क्योंकि जिसकी budget से जो है आपका business चल रहा है ठीक है इसके बाद are equal to equal to sign आ गया to the sources of the business और liabilities plus capital जो है source है आपके business के stand होने के लिए अगर आपके business के पास है तभी तो आपको business चल पा रहा है अगर उसको पास capital ही नहीं होगी ठीक है जो required money उसको चाहिए वही नहीं होगी तो आपको business चलेगा इसे ठीक है sources of the business are equal to the resources of the business ये जो है आपकी accounting equation represent करती है दोस्तों याद रखी कर चलिए move करते है next question के उपर किसी को कोई भी दिक्कत दोस्तों कहीं पर भी आती है तो आपने हमें comments में बता देना है अगर हम comments में अगर आपको doubt जो है clear कर पाए तो हम comments में ही आपका doubt clear कर देंगे अगर नहीं कर पाए तो next वीडियो में आपके doubt को जो है जरूर हम cover करेंगे guys ठीक है तो बताना जरूर है comments में आपने कोई दिक्कत आपको अगर आती है चलिए next question पर move करते है question number 13 accounting provide information on accounting जो है किसके उपर आपको information जो है provide करती है cost and income of the managers, companies tax and liabilities for a particular year, financial condition of the institute या फिर all of the above, guys ये question आप सबने coverage भी क्या होगा कई बार, ठीक है तो यहाँ पर आपका all of the above जो है right answer हो जाएगा क्योंकि accounting जो है वो इन सभी के उपर जो है आपको information provide करती है कि आपको कितनी cost जैंफर income देनी है managers को आपकी tax and liabilities कितनी है particular year के लिए financial condition है क्या है आपकी business की ये सब जो है आपका accounting जो है वो आपको provide करती है इसके बारे में जो भी information आपको चाहिए होती है चलिए move करते है next question के उपर all of the above यहाँ पर आपका right answer हो जाएगा next question काफी easy है patent copyright and trademarks क्या कहते है दोस्तन को हम पहले भी cover किया हुआ इसको तो इन्हें हम कहते है intangible assets intangible assets क्यों कहते है क्योंकि हम इने touch नहीं कर सकते है ठीक है तो आपको intangible assets कहां पर provided option number 3 यहां पर provided है तो all those assets which we can't touch are known as intangible assets patent को आप touch नहीं कर सकते है नहीं आप trademarks को touch कर सकते हो ठीक है तो intangible आगे और एक होते हैं tangible assets तो वह आप सब जानते हैं कौन से होते हैं जिनको आप touch कर सकते हो जिनकी कोई particular existence होती है जैसे के आपका furniture आ गया furniture को आप touch कर सकते हो तो आपका tangible assets है ठीक है दोस्तों चलिए next question पर move करते हैं last question है यह आपका which of the following will cause owners equity increase owners की capital उसने लगाई होती है उसकी increase किसकी वज़े से हो जाती है किसकी वज़े से जो है increase उसकी capital हो सकती है यह आपको बताना है options आपको provided है guys कि आपको बताना है जो नीचे आपको options provided है इन में से owners की equity जो है किसकी वज़े से बढ़ सकती है वह आपको बताना है expense की वज़े से बढ़ सकती है owner की equity नहीं बढ़ सकती वो कहां जाता है in the capital of the capital होती है उसमें जाता है capital में plus होता है आप सब जानते है जो भी revenue business में बिस्नस में होता है तो वो capital में plus होता है तो उसकी वज़े से increase हो जाएगी आपकी जो capital होगी owner की ठीक है दोस्तों तो revenue यहाँ पर right answer होगा last की वज़े से तो गट जाएगी clear है तो यहाँ पर आपको clearly option दिख रहा होगा revenue की वज़े से जो है आपकी owners की जो equity होती है वो बढ़त होता है यह सब आपको आगे जो है पता चल जाएगा जब हम आगे move करेंगे यह जो है आता है आपका trial balance trial balance और legit करने के बाद यह concept आपको अच्छे से clear हो जाएगा की capital जो है capital में क्यों plus की जाती है जो भी revenue जो है वो जो gain होता है वो capital में क्यों plus किया जाता है यह सब आपको जो है cover हो जाएगा next जो हमारी वीडियो जाएंगी दोस्तों आज हमने जो है नेरबाब 15 कोशन लिये थे तो hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा इन में से और maximum question आपके ठीक भी हुए होंगे और जो चोटे मोटे आपके doubts थे तो वो भी clear हुए होंगे और अगर आपको कोई doubt भजता है तो क्वेंट section में आप सबको बताने हैं अपने doubts तो दोस्तों आज की वीडियो में इतने रखते हैं तो अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जूरूर से हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करने जाते हैं हमारे YouTube चैनल के ऊपर ठ चैनल के उपर अपलोड की जाती है तो टेलिग्राम चैनल से आप PDF भी डाउड कर सकते हैं हमारे टेलिग्राम चैनल का नाम है दोस्तों AMKAY ठीक है MK classes तो जाइए टेलिग्राम एप पर सर्च करें MK classes और वहां पर हमने जो भी PDFs प्रवैड की है उनको देखिए उनसे पढ़ मुदा देखिए लिए हूग वागा पता पतातल मंने कर दोस्तों मेरत वहां दो Satyak आप पढ़ए तो續 में जाट की तो बाछर की है मात तोस्तों है Kyos